आद्मी पार्टी की गतिविदियां रोहतक और आसपास के इलाके में पिछले कुछ दिनों में बढ़ी हैं। बुपेंदर हुड़ा जी और पूरा हुड़ा परिवार उससे कहीं न कहीं इनसिक्योर नजर आ रहा है। कहीं न कहीं परिशान नजर आ रहा है। वो लगातार हमारी गतिविदियों को अबजर्व कर रहे हैं और उनको लग रहा है कि सबसे ज़ादा डेंट उनको इस इलाके के अंदर हो रहा है। जो हुड़ा साब ये कहते थे ये मेरा गड है और अब मैं पूरे हरियाना को जाके संभालूँगा, पूरे हरियाना में प्रचार करूँगा, वो पूरा हुड़ा परिवार पिछले कुछ दिनों से और अगले कुछ दिनों का अगर आप कारेकरम देखेंगे तो रोहतक और रासपास के इलाके में सिमट के रह गया है। इन सब गाउं का लगभग हमारा एक प्लैन तयार था और उस प्लैन के आधार पे हम इन गाउं में जाके जिन गाउं का हमारा प्लैन था मैं उनका नाम भी आपको बता रहा हूं कि घिलोड, खिडवाली, रिठाल, चिड़ी ये सारे गाउं ऐसे हैं जहां पे हमारे कारेकरम बिते थे और हम यहां गाउं गाउं घाउं जाके लोगों को बताने वाले थे कि घुड़ साहाब ने अपने समय में इन गाउं में कुछ दलालों को नियूक्त करके, इस तरीका से नौकरीयों में पैसा खाया है, उसकी पूल खोलने के लिए इन गाउं में हम कारेकरम करने हुड़ा साब उससे बुरी तरह से बॉखलाए हुए है और उन्होंने अपने अपनी कॉंस्ट्वेंसी के तीन दिन का दौरा रखा है अलग-अलग गाओं में तीन दिन के लिए वो यहां पर जा रहे हैं तो मुझे लगता है कि जिस व्यक्ति की अपनी कॉंस्ट्वेंसी उन पूरा हुड़ा परिवार यहां पर लगा हुआ है दिपेंदर हुड़ा जी भुपेंदर हुड़ा जी और आशा हुड़ा जी तीनों रहतक में मौझूद है अगले कुछ दिनों के कारेक्रम भी उनके यहीं के हैं तो मुझे लगता है कि जमीन खिसकती जब नजर आती है और उनको जब लग रहा है कि भारतिय जंता पार्टी के साथ सेटिंग में एक लंबे दौर तक जो उन्होंने राजनीती की, उसका अंत समय आ गया है बामादमी पार्टी के आने से, वो सेटिंग तूट गई है पूरी तरह से, और लोगों को अब पता चल गया है कि उनके लिए मूलभूत सुविधाओं को लेके कौन काम कर सकता है, इसलिए अब बौखलाहट में अपनी जमीन को संभालने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मैं खुला निमंतरन देता हूँ, हुड़ा साब इन सब गाओं में जा रहे हैं, समझाएं लोगों को, उन्होंने राज किया है यहाँ पे, यहाँ से मुख्यमंतरी रहे हैं दस साल तक, तो समझाएं लोगों के उन्हें लोगों के लिए उन्होंने क्या किया है हम भी जाएंगे अपने कारेक्रमों में इनी सब गाओं में और हम लोगों को बताएंगे कि जब हुड़ा साब का राज होता था तो कैसे अपने ही राज में अपनी कॉंस्ट्वेंसी के लोगों को अपने नियुक्त किये गए दलालों के जरीए पैसा लूट लूट के ठगा है हुडा साब ने, हम भी इनकी पोल खोलने के लिए इनके इलाके में जाएंगे, देखते हैं लोग कि इनकी बार का विश्वास क करा विश्वास का विश्वास का विश्वास के लिए दलाएंगे, देखते हैं लोग कि देखते हैं है।